नमस्कार मित्रों आज मैं आपको एलो वेरा यानि गवार पठ्था या घ्रतकुमारी जिसे कहते हैं उसका हलुआ बनाने कई बारे में बता रहा है है हलुआ कैसे बनाना है घ्रतकुमारी लाओ इस टाइप की वो है आधिक लोग तोलो तोल करके निया उनका छिलका उताल लो सिलका उतार के करीमन ये मैठेंगे साड़े चार सो ये चार सो ग्राम के आसपास उनको लो बराबर देसी गहीं में तलना हैं कब तक तलने इस बात को मैं बताता हूँ जब तक बिल्कुल लाल ना हो जा जब लाल हो जाए निकाल के निया रख लें और उसमें उसी कड़ाई आप आदिक लोग बेशन को भूने जब बेशन भून जाए तब आप ऐलो वेरा होना हुआ डाल दें और इसमें चीनी डाल दें चीनी आपके आवेशकत अनुसार भी डाल सकते हैं या कम से कम चार सो ग्राम भी डाल सकते हैं क्योंकि मरीज सुगर वगरा नहीं है तो चीनी चार सो ग्राम तक अप नहीं है है तो बिलकुल ना डालें या नाम मात्त को डालें अपने या कच्छे खांड भी डाल सकते हैं इसको चलाते हैं पानी अपनी आवेशकत अनुसार डालें तो ये आपका ध्रत कुमारी का हलुआ तयार हो जाएगा इसको आप ठाली में जो हलका घी लगा करके निया कत्री भी बना सकते हैं और एक से दो कत्री या हलुआ रोजना धूत से इससे गठ्यावाए सूजन दर्द ये बहुत तेजी से दूर होता है भौत अच्छा हार्मुला है बना कर देखें और मेरा चैनल बालमुकंद ग्रूप अईरवेटिक मेडिशन लाइक करें ससक्राइब करें और दूसरा चैनल है निशाद ग्यान गंगा उसे भी दिखित ससक्राइब पर लाइक करें जेजिए इवाची जीवाची